नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मेरा नाम है संजीव और आप देख रहे हैं न्यू टेक एंड ट्रिक्स। इस वीडियो में हम बात करेंगे एटीएम या फिर डेबिट कार्ड की पिन जनरेट करते समय इनवैलिड कार्ड का एरर क्यों आता है। जब हमें बैंक से नया डेबिट कार्ड रिसीव होता है तो सबसे पहले हमें अपने कार्ड का एटीएम पिन जनरेट करना होता है। जब हम एटीएम मशीन से एटीएम पिन जनरेट करते हैं तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी रिसीव होता है, जिसका यूज़ करके हमें एटीएम पिन चेंज करना होता है। किसी किसी कार्ड में जब ओटीपी का यूज़ किया जाता है तो स्क्रीन पर इनवैलिड कार्ड का मैसेज शो होता है। इस मैसेज का मतलब होता है आपके कार्ड पर एटीएम सर्विस स्विच ऑफ है। एटीएम सर्विस स्विच ऑन करने के लिए आपको अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से एक एसएमएस सेंड करना होगा। ध्यान रहे, आपको मैसेज में कैपिटल लेटर का यूज़ करना है। तो चलिए यहाँ पर आपको बताते हैं कि मैसेज में आपको क्या टाइप करना है। मैसेज में आपको टाइप करना है SWON, space देना है, उसके बाद आपको लिखना है ATM, space देना है और लास्ट के जो आपके कार्ड के जो लास्ट 4 डिजिट हैं वो आपको टाइप कर देना है और इसको आपको सेंड करना होगा 092239 और आपको 5 टाइम्स 6 टाइप करना है और इस मैसेज को आपको सेंड कर देना है। मैसेज सेंड करने के बाद में आपको एक कंफर्मेशन मैसेज मिलेगा जिसमें लिखा रहता है dear customer, your request for switching on ATM service for card number. तो आपको इस तरीके का एक कंफर्मेशन मैसेज मिलेगा जिसका मतलब है आपके कार्ड पर एटीएम सर्विस ऑन हो गई है। अब आपको क्या करना है, अब आप एटीएम मशीन से पिन जनरेट करें और जो ओटीपी रिसीव हुआ है उसका यूज़ करके एटीएम पिन चेंज करें। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thanks for watching.